हेलो दोस्तों, मैं मीनाक्षी चौहान स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel Loveterracegarden में। हेलो दोस्तों, जिस आज मैं जिस पौधे के बारे में आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये पौधा अजवाइन का जो है ये पौधा है मेरा, जो कि मैंने अपने टेरेस पर लगा रखा है। बहुत ही खूबसूरत जो है ये पौधा लगता है। आप देख सकते हैं कितना हरा भरा ये पौधा है। देखिए इसके पत्ते बहुत अच्छे, बहुत सुंदर लग रहे हैं, कलर कितना प्यारा लग रहा है इसका। इसको लगाने में कोई भी दिक्कत नहीं है, आप इसको मिट्टी में लगा सकते हैं आराम से, ये जो है हो जाता है। इसकी कटिंग लगाएं आप तो जल्दी ग्रो होती है। ये मैंने कटिंग करके ही लगा रखा है। ये देखिए आप कितना प्यारा इसका जो है कलर लग रहा है, देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है। और वैसे तो सब लोग जानते ही हैं अजवाइन का उपयोग कैसे कर, कैसे करते हैं हम लोग। जैसे हम अपने घर में पूरी वगैरह या पराठे या फिर जो पकौड़ी वगैरह, पकोड़े वगैरह जो भी चीज़ें रेसिपी बनाते हैं, और जैसे अरबी की सब्ज़ी जो है हम बनाते हैं उसमें भी इसके पत्ते हम यूज़ कर सकते हैं। और आप जैसे इन पत्तों को कट करके जो है उसमें डाल सकते हो, आप आटे में मिक्स करके पराठे बना सकते हो, आटे में इसको मिक्स करके आप पूरी वगैरह बना सकते हो, और ये पकौड़ों में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, इसको डाल सकते हैं आप लोग पत्तों को इसके। और जैसे अगर पेट दर्द की शिकायत जैसे कभी होती है किसी को, गैस की प्रॉब्लम होती है, तो इसको चबाकर खाने से फिर वो प्रॉब्लम दूर हो जाती है, उसकी समस्या ठीक हो जो है वो हो जाती है अगर आप इसका उपयोग करते हो तो खाने में। और ये देखिए पत्ता ख़राब हो चुका था, मैंने इसको, आप देखिए इसका पत्ता कितना प्यारा है, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट होता है ये, ज़रा सा हाथ लगाने से जो है ये एकदम से टूट जाता है। बहुत नाजुक जो है ये प्लांट वो होता है। ये देखिए मैंने ये पत्ता ख़राब हो रहा था, अभी आपको दिखाया तोड़ के, ये हटा दूंगी मैं अब इसको। <clears throat> बहुत सुंदर ये प्लांट लग रहा है। आप इसके जैसे ये क्या होता है, अब ये पुराना थोड़ा हो चला है तो इसके पत्ते थोड़े नीचे के जो हैं वो पीले रंग के जो हैं दिख रहे हैं। इसको मैं अब कटिंग करके लगाऊंगी तो इसकी बहुत सुंदर जो है वो पत्तियाँ बड़ी-बड़ी आती हैं। अब मैं इसको शिफ्ट करूँगी, मतलब इसकी जो है कटिंग लगाऊंगी करके, तो कटिंग बहुत अच्छी जो है वो इसकी आती है। तो आप इसकी कटिंग करके लगाते रहें, हर छः महीने में इसकी कटिंग करके लगाते रहें तो ये ज़्यादा अच्छा ग्रो होता है। मतलब लास्ट लास्ट में क्या होता है, जब ये पेड़ पुराना होने लगता है तो इसकी पत्तियां जो हैं पीली पीली सी हो जाती हैं। वैसे मैंने ये पिछले साल लगाया था सर्दियों में, जनवरी में मैंने जो है ये लगाया था इसको कटिंग करके, तब ये बहुत सुंदर प्लांट जो है वो लग रहा था। और अब इसको आप देख सकते हैं इसके पत्ते थोड़े छोटे हो गए हैं साइज़ में, तो हम इसको अब इसकी कटिंग जो है मैं अब लगा के रख दूँगी, इसमें से भी थोड़ी कटिंग कर दूँगी। और जैसे हम इसको कटिंग करके निकालते हैं तो इसमें क्या होता है, बहुत टाइम तक ये इसकी, ये जो कटिंग करके जैसे हमने इसको निकाल दिया, बहुत टाइम तक ये हरा रहता है। तो आप अगर जैसे अभी मैं इसकी कटिंग करूँगी तो इसकी जो एक्स्ट्रा पत्तियाँ होंगी, इसको मैं उठा के अपने मतलब फ्रिज में स्टोर करके रख लूँगी। तो जैसे कभी मुझे कुछ ज़रूरत है, मुझे पराठे बनाने हैं, पूड़ी बनानी है या कोई दिक्कत है, परेशानी है, मैं इसका यूज़ खाने में कर सकती हूँ। <clears throat> इसका सेवन करा जा सकता है, कोई दिक्कत उसमें नहीं है, क्योंकि ये बहुत टाइम तक हरा भरा रहता है, इसकी पत्तियाँ सूखती नहीं हैं। और आप कटिंग लगाएंगे तो कटिंग भी इसकी आसानी से एकदम से जो है वो हो जाती हैं, एकदम से ग्रो हो जाती हैं। देखिए आप देख सकते हैं कितना प्यारा प्लांट लग रहा है। और भी कई तरीक़ों से आप इसका यूज़ कर सकते हो। और इसमें जैसे हम खुशबू, मतलब जैसे पत्ता तोड़ा है, थोड़ा सा तोड़ा मैंने, मेरे हाथों में से इतनी अच्छी खुशबू आने लगी है, क्या बताऊँ। बिल्कुल अजवाइन से भी बहुत मतलब बहुत अच्छी खुशबू इसमें से जो है वो आती है। कितना प्यारा प्लांट है, बहुत सुंदर लग रहा है ये, इसका कलर आप देख ही सकते हो। मुझे तो बहुत अच्छा जो है ये प्लांट अपना लगता है। और अगर आप चाहें तो इसे लगाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। इसकी कटिंग आप लगा लें, ये एकदम आसानी से ग्रो हो जाता है। वैसे ये अजवाइन का जो है वो अजवाइन का एग्जैक्टली प्लांट नहीं है, अजवाइन का जो प्लांट होता है वो दूसरा होता है, लेकिन इसे भी आप उसी की तरह उपयोग कर सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, इससे कोई भी दिक्कत नहीं होती है। इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं अजवाइन की तरह से ही। तो दोस्तों ये थी मेरी थोड़ी सी कुछ जानकारी जो मैं भी करती हूँ, और मैंने सोचा मैं भी अपने फ्रेंड्स को बता देती हूँ, सबको, दोस्तों को। तो कैसी लगी मेरी जानकारी, लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.